हेल्थ केर के अथेंटिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि नया अपडेट आपको मिलता रहे दोस्तों नमस्कार मेरा नाम है डॉक्टर केगे पांडे और आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम आपसे बात करेंगे कुछ पस्तन चीओ के बारे में दोस्तों दोस्तों आप सभी जानते हैं कि चैनल पे लगबख 5000 सिब्सक्राइबर हमारे होने वाले हैं और इस खुशी में हम आप सभी के साथ में इसको मिल करके celebrate कर ना चाहते हैं का समय होगा मतलब बहुत ही जल्दी जैसे ये पांच जार सब्सक्राइब पूरे होते हैं मैं आपके सामने एक लाइब सेशन करना चाहता हूँ चुकि बड़े सार लोगों ने मुझे मैसेज किया था कि सर लाइब सेशन अपने जितने भी क्वेस्टन्स हैं कोई भी तकलीफे हैं उन चीयों को आप वहाँ पर डिसकस भी कर सकते हैं उस दोरान में तो लाइब आने का आपको बेनफिट मिलेगा और जल्दी से जितनी जल्दी ये सब्सक्राइबर्स मेरे पूरे होते हैं पांस जार लगबग चार जार छे सो हो चुके हैं मात्र चार सब और हैं और बहुत जल्दी ये पूरा हो जाएगा दोस्तों सा बात करना चाहते हैं पाइल्स के उपर चुकि इस बारे में कई सरे लोगों के कुश्टन्स आ रहाए थे तो थ्ला सा इसको में क्लियर कर दो पाइल्स में एक खास दवा है ऐलो सोक्रोटीना तो आज हम इसके कौनकों से सिम्टम्स हैं कैसे हम फांड आउट करेंगे कि हम एलो सोक्रोटीना की हम बात करते हैं तो पाइलोस का जो सिम्टम होता है कि गुच्छे के जैसे मतलब दो जाण और जैसे अंगूर के गुच्छे होते उस तरह के पायल्स के गुच्छे बाहर निकला आते हैं और इसमें जलन होती है डर्द होता है खास बात यह होती दोस्तों कि इसमें जलन या दर्द होता है उसमें ठंडक पानी है ठंडे पानी से इस्तिम्बाल करने से ठंडे पानी से धुलने से पेशन को रहत मिलती है आराम मिलता है ये इसका बड़ा खास सिंटम है दोस्तों और इस सिंटम पे अगर आप किसी भी तरह अगर पाइल से आप देते हैं तो जरूर आराम मिलेगा इलो सोक्रोटीना से इसकी 30 या 200 प्रोटेंसी आप दिन में सुबह दो पर शाम आप इसके इसके इस्तिमाल कर सकते हैं यह भी एक बड़ा खास सिम्टम है इलो सोक्रोटीना का और जो हमने बताया है कि ठंडिक पानी से आराम मिलता है इसको कंपेर कर सकते हैं मियूरियाटिक एसीड के साथ में दोस्तों मियूरियाटिक एसीड का जो कंस्टिपेशन उसके इंदर ज्यादे होता है और साथ में जो condition होती है उसमें constipation के कारान bleeding होती है constipation के कारान जो मस्चे होते हों बाहरी तरफ निकल आते हैं कब्योंत होती है चुबं जैसा दर्द होता है इन करानिस्व लिए बहुत अच्छी दवा यह मुट तो दोस्तों ये सारी बात रही पाइल्स के बारे में और मैं समझ रहा हूँ कि आपको एक क्लियर पिच्छर मिल गया होगा कि एलोज का इस्पेश्टी जो मेरा मकसद था कि एलोज का पाइल्स किस आधार पे हम देंगे तो मैंने आपको बताया कि पहली कंडिशन यह होगी कि alternate diarrhea and constipation दूसरा symptom यह होगा कि ज़्यादे तर आपको जलन हो दर्द होगा यह सब होगा और उसमें आपको आराम मिलेगा तो दोस्तों यह और एक medicine और बहुत बढ़ी है दोस्तों ऐसी कंडिशन में जबकि कमर में दर्द हो आपने कई बार ऐसा देखा हुआ कि जिन patient को तकलीफ होती है उनके साथ में कमर में भी दर्द रहता है मतलब पाइल्स की तकलीफ होती है और कमर में भी दर्द होता है तो वहाँ पे एसकुलस हिप 30-200 प्रोटेंस की आप सुबा दुपार शाम सुबा साम आप इस्तिमाल करें बहुत बढ़िया रिजल्ट आता दोस्तों तो दोस्तों ये सारी बहतरी जानकारी है आज इलोज के बारे में और उसके खास उसे constipation या कहिए की पाइल्स के बारे में तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों चैनक को सबस्क्राइब करें जितने सवाल है सारे सारे पूँचेगा हर सवाल का जवाब में दूँगा मुझे अच्छा लगेगा आप लोगّा उसे face to face बात करके ढ़न्यावाद दोस्तों फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ में तब तक मैं ख्याल लखिएगा नमस्कार दोस्तों